जुल्फिकार अली शाह खान यानी फिरोज खान एक भारतीय अभिनेता, फिल्म संपादक, निर्माता और निर्देशक थे, जो भारतीय सिनेमा में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने अपने पूरे करियर में 60 से अधिक फिल्मों में काम किया और बॉलीवुड के लोकप्रिय स्टाइल आइकन में से एक बन गए। फिरोज खान का जन्म 25 सितंबर 1939 को बैंगलोर, भारत में सादिक अली खान तनोली के घर हुआ था, जो अफगानिस्तान के गजनी के एक अफगान थे और उनकी मां फातिमा ईरान से फारसी वंश की थी। खान की शिक्षा बिशप कॉटन बॉयज स्कूल और Saint Germain high school, Bangalore में हुई। उनके भाई शाह अब्बास खान, संजय खान, शाहरुख शाह अली खान, समीर खान और अकबर खान हैं। उनकी बहनें खुर्शीद शाहनवर और दिलशाद बेगम शेख हैं, जो दिलशाद बीबी के नाम से मशहूर हैं। फिरोज खान ने 1965 में सुंदरी खान से शादी की और 1985 में उनका तलाक हो गया। उनके दो बच्चे हैं, लैला खान, जन्म 1970 और फरदीन खान, जन्म 1974। फरदीन की शादी पूर्व बॉलीवुड अभिनेत्री मुमताज़ की बेटी नताशा माधवानी से हुई है। मुमताज़ ने एक साक्षात्कार में कहा है कि फिरोज खान हिंदी फिल्म उद्योग में सबसे खूबसूरत हीरो थे। बैंगलोर में अपनी स्कूली शिक्षा के बाद उन्होंने बॉम्बे, वर्तमान मुंबई, की यात्रा की, जहां उन्होंने 1960 में दीदी में दूसरी मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। दिग्गज अभिनेता और निर्माता निर्देशक फिरोज खान को बॉलीवुड की ऐसी शख्सियत के तौर में याद किया जाता है जिन्होंने फिल्म निर्माण को विशेष शैली दी। साल 1960 में फिल्म दीदी में उन्हें पहली बार अभिनय करने का मौका मिला। इस फिल्म में वह सह कलाकार थे। इसके बाद अगले पाँच साल तक ज्यादातर फिल्मों में उन्हें सह कलाकार की भूमिकाएं ही मिली। वह साल उन्नीस सौ बासठ में अंग्रेजी भाषा की film Tarzan goes to India में नजर आए थे। इस फिल्म में उनके साथ अभिनेत्री सिमी ग्रेवाल मुख्य भूमिका में थी। फिरोज खान द्वारा निर्मित फिल्मों पर नजर डालें तो उनकी फिल्में बड़े बजट की हुआ करती थी, जिनमें बड़े आकर्षक और भव्य सेट, खूबसूरत लोकेशन, दिल को छू लेने वाला गीत संगीत और उम्दा तकनीक देखने को मिलती थी। अभिनेता के तौर पर भी फिरोज खान ने बॉलीवुड के नायक की परंपरागत छवि के विपरीत अपनी एक अलग और खास शैली गढ़ी जो आकर्षक और तड़क भड़क वाली थी। उनकी काउबॉय वाली छवि दर्शकों के मन में हमेशा के लिए बस गई।
साल 1965 फिरोज खान के फिल्मी करियर के लिए बेहद खास रहा। उन्हें फणी मजूमदार की फिल्म ऊंचे लोग में काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में फिरोज खान के साथ अशोक कुमार और राजकुमार सहित कई दिग्गज कलाकार मुख्य भूमिका में थे, लेकिन अपने शानदार अभिनय से वह दर्शकों में अपनी पहचान बनाने में सफल रहे। उसी साल फिरोज खान की एक और फिल्म आरजू भी रिलीज हुई। उस फिल्म को भी खूब पसंद किया गया। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में आई फिरोज खान की फिल्म आदमी और इंसान। इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेयर का सर्वश्रेष्ठ सह कलाकार का पुरस्कार मिला था। खान को आरजू 1965, औरत 1967, सफर 1970, मेला 1971, उपासना 1971, अपराध 1972, खोटे सिक्के 1974, काला सोना 1975, धर्मात्मा 1975, नागिन 1976, कुर्बानी 1980 और वेलकम 2007 जैसी फिल्मों में उनकी भूमिकाओं के लिए जाना जाता है। उन्होंने 1970 में आदमी और इंसान के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और 2000 में फिल्मफेयर लाइफटाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें भारत के क्लिंट ईस्टवुड के रूप में जाना जाता है। फिरोज खान अपने भाई संजय खान के साथ भी कुछ फिल्मों में नजर आए थे, जिनमें मेला, उपासना, नागिन सहित कई हिट फिल्में शामिल हैं। वर्ष 1972 में फिरोज खान ने फिल्म अपराध से निर्माता निर्देशक के तौर पर अपनी पारी की शुरुआत की। फिल्म निर्माता निर्देशक के रूप में उन्होंने हिंदी फिल्मों को नई दिशा दी। फिल्म अपराध भारत की पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें जर्मनी में कार रेस दिखाई गई थी। धर्मात्मा की शूटिंग के लिए वह अफगानिस्तान के खूबसूरत लोकेशनों पर गए। इससे पहले भारत की किसी भी फिल्म की वहां पर शूटिंग नहीं हुई थी। फिरोज खान ने जांबाज 1986, दयावान 1988, मीत मेरे मन के 1991, यलगार 1992, प्रेम अगन 1998, जानशीन 2003 जैसी फिल्मों का निर्देशन और अभिनय भी किया। अपने करियर की सबसे हिट फिल्म कुर्बानी से फिरोज खान ने पाकिस्तान की पॉप गायिका नाजिया हसन की संगीत करियर में शुरुआत करवाई।
फिरोज खान उन चंद अभिनेताओं में एक थे जो अपनी ही शर्त पर फिल्म में काम किया करते थे। इस वजह से उन्होंने कई अच्छी फिल्मों के प्रस्ताव ठुकरा दिए थे। राज कपूर की सुपरहिट फिल्म संगम में राजेंद्र कुमार और आदमी फिल्म में मनोज कुमार का किरदार पहले उन्हें ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने दोनों ही फिल्मों में काम करने से मना कर दिया था। बॉलीवुड में लेडी किलर के नाम से मशहूर फिरोज खान ने चार दशक लंबे सिने करियर में करीब साठ फिल्मों में अभिनय किया था। उनकी आखिरी फिल्म साल 2007 में आई वेलकम थी, जो उस साल की हिट फिल्म साबित हुई थी। 27 अप्रैल 2009 को फिरोज खान की फेफड़ों के कैंसर से मृत्यु हो गई। उनका इलाज मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में चल रहा था, लेकिन उन्होंने बैंगलोर में अपने फार्म हाउस जाने की इच्छा व्यक्त की। तदनुसार उन्हें यहां लाया गया, जहां लगभग एक बजे उनकी मृत्यु हो गई। उन्हें बैंगलोर में होसुर रोड शिया कब्रिस्तान में उनकी मां की कब्र के पास दफनाया गया था। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपना प्रतिभाव दे और हमारा हौसला बढ़ाने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।